नमस्कार दोस्तों आप सभी का मैं स्वागत करता हूँ आपके अपने योटूब चैनल कुचामन ओनलाइन कलासेज में दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम राजस्तान कला और सेंसकर्ती से समंदित 35 इंपोटेंट क्यूसन देखेंगे तो दोस्तों बहुत ही से इन क्यूसनों को अन तक जरूर देखें दोस्तों और जिन साहतियों ने अभी तक यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन दबाए जिसें आने वाले हर न्यू वी आवास में तो पुछा क्या है कि खल खानी माता है उसका मेला है वो कहां लगता है दोस्तूं तो कहां लगता है लूनी आवास में ओप्सन डी है जो आपका यहां पर सही रहेगा दोस्तूं चलते हैं क्यूसन नंबर दो की ओर दो नंबर का क्यूसन है दोस्तूं कोचिया गड जिसमें काच की जडाई से सुंदर महल का निर्मान किया गया है कहां इस्तित है Option A है मुकंदगड में Option B है बगड में Option C है पलानी में और Option D है नवलगड में तो कहां इस्तित है दोस्तू कोचियागड जिसमें काच की जड़ाई से सुंदर महल का निर्मान किया गया है का इस्तित है नवलगड में दोस्तू ओप्सन डी है जो आपका सही रहेगा चलते हैं क्यूसन नंबर तीन की ओर तीन नंबर का क्यूसन है दोस्तू निर्में से कौन सा महल नारगड में इस्तित नहीं है ओप्सन ए है बसंत परकास ओप्सन बी है लक्समी परकास ओप्सन सी है सुरज परकास और ओप्सन डी है आबा परकास तो कौन सा महल है जो नारगड के अंदर इस्तित नहीं है कौन सा महल है दोस्तूँ आपभा परकास यह है जो नारगड में इस्तित नहीं है बाकी तीनों के तीनों है वो कहा है इस्तित है नारगड में इस्तित है चलते हैं क्यूशन नमबर चार की ओर चार नमर का क्यूशन है दोस्तूँ वानी विलास महल कहते हैं Option A है आपके सजनगड़ पेलेस को, Option B है जगमंदिर पेलेस को, Option C है सिटी पेलेस को, और Option D है सहलियू की बाड़ी को, तो वानी विलास महल कहते हैं, किसको कहते हैं दोस्तूं, सजनगड़ पेलेस को कहते हैं, Option A है जो आपका यहां पर क्या रहेगा, सही रहेगा, चलते हैं क क्योंसन नमबर च्छ पांच की ओर पांच नमबर का क्योंसन है दोस्तूं रावला में निर्मित इस्तान जो किसी विशेश वेक्ति का अत्वा नीजी नहोकर सारुजनिक होता था कहलाता था option A है जोरा सर, option B है बिदा सर, option C है देरा सर, option D है मोसा सर, क्या कहला था दोस्तूं वो कहला था देरा सर, option C है जो सही रहेगा बहुत important क्योंसन है ये दोस्तूं चलते हैं क्योंसन नमबर च्छ की ओर, च्छ नमबर का क्योंसन है दोस्तूं सिकंदर लोदी के भाई और तीजारा के सासक जिनुने तीजारा इस्तित पठान के मकबरे का निर्मान कराया कौन था दोस्तों ओप्शन A है जखरिवदीन आलम सहा ओप्शन B है अलाउदीन आलम सहा ओप्शन C है फकरुदीन हुसेन लोदी और ओप्शन D है अलम मुहमद हुसेन बेग तो जल्दी से कमेंट करके बता दो और जिन सातियों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है वो मित्तर वीडियो को जरूर लाइक करें दोस्तों तो क्यूसन नमबर 6 आपका सही अंस्वर रहेगा ओप्शन B अलाउदीन आलम सहा दोस्तों बहुत इंपोर्टन क्यूसन रहेगा दोस्तों आने वाली एक जामू के लिए ये चलते हैं क्यूसन नमबर 7 की और 7 नमबर का क्यूसन है दोस्तों बंजारू की छतरियां इस्तित है कहां इस्तित है ओप्शन A है दोसा में ओप्शन B है विकानेर में option c है जेपूर में और option d है अजमेर में तो बंजारू की चत्रियां कहा इस्तित है दोस्तूं दोस्ता के अंदर option a है जो यहां पर आपका सही रहेगा दोस्तूं चलते हैं क्यूशन नमबर 8 की और आठ नमबर का क्यूशन है दोस्तूं परसिद आसोफ हवेली राखी वपाल हवेली हेडर बिल्डिंग गोल बिल्डिंग बडे मिया की हवेली कहां इस्तित है दोस्तूं पहला option है जोदपूर में b option है कोटा में c option है विकानेर में और d option है जेपूर में तो कहां इस्तित है दो दोस्तू, option A जो आया है आपका सही रहेगा दोस्तू, चलते है, क्यूसर नमबर 9 की और, नो नमबर क्यूसर है दोस्तू, बीवी जरीना का मकबराहा कहां इस्तित है, option A है दोलपुर में, option B है बरतपुर में, option C है जेपुर में और option D है कोटा में, तो बीवी जरीना का मकबरा कहां इस्तित है दोस्तू दोलपूर में इस्तित है ओप्सन ए है जो आपका यहां पर सही रहेगा चलते है क्यूसन नंबर दस की और दस नंबर का क्यूसन है दोस्तू डिपोडी महल कहां इस्तित है दोस्तो ऐसे क्यूसन है जो आपने भहुत कम प पहुंचता है आपका प्यार ही है जो इस चैनल को आगे और इस वीडियो को आगे बढ़ा सकता है इसलिए सभी मित्तर लाइक और सेर जरूर करें दोस्तूं तो पढ़ते हैं क्यूसन की और क्यूसन है दोस्तूं दस नमर डि फोडी महल कहां इस्तित है ओप्शन ए है अजमेर में ओप्शन B है अलवर में ओप्शन C है दोलपूर में और ओप्शन D है जेपूर में तो कहां इस्तित है दोस्तूं दोलपूर में इस्तित है ओप्शन C आपका सही रहेगा चलते है ग्यारा नमर क्यूसन की और ग्यारा नमर का क्यूसन है दोस्तूं राज्ये में इस्तित कौन सी हवेली राश्ट्रिय संपदा गोसित होने के बावजूद भी निज्जी संपती के रूप में बनी हुई है कौन सी हवेली है दोस्तों ओप्शन A है सालिम सिंग की हवेली ओप्शन B है राय बादूर की हवेली ओप्शन C है पटवू की हवेली और option डी है सुले मनी हवेली तो कौन सी हवेली है दोस्तू वो है आपके पटवू की हवेली जो क्या है दोस्तू राश्ट्रिय संपता है लेकिन फिर भी ये नीजी संपती के रूप में बनी हुई है चलते हैं 12 नमर क्यूशन की और बारा नमर का क्यों सन है दोस्तों सल्तनत काल में निर्मित एतारकिन दर्वाजा किस जिले में इस्तित है दोस्तों ओप्सन ए है सिकर में ओप्सन बी है चूरू में ओप्सन सी है नागोर में ओप्सन डी है बिकानेर में तो किस जिले में दोस्तु इस्तित है एतार किन का दरवाजा तो किस जिले में आपके नागोर जिले में ओप्सन C है जो आपका सही रहेगा चलते हैं तेरा नमर क्यूसन की ओर तेरा नमर का क्यूसन है दोस्तु बोगी सेल परिकर्मा की जाती है किस पर जोदपूर नगर की ओ option B है पाली की, option C है सिरोई की, option D है नागोर की, तो दोस्तों अच्छा क्यूसन है, बहुत important क्यूसन है, बोगी सेल परिकरमा की जाती है, जोदपूर नगर के दोस्तों, option A है जो सही रहेगा यहां पर, चलते हैं 14 नमर क्यूसन की और, 14 नमर का क्यूसन है दोस्तों, डुले सहा की मजार, मेर्सी, जाबाली की तपो बुमी, वे, सिरियारीius इस्तान, किस जिले में इस्तित है, तो दोस्तों, ऐससे क्यूसन होते हैं, तीन क्यूसन मैंने एक मैं यहां पर मिलाए हैं, तो ऐसे क्यूसनों में से आपको क्यूसन पूछा जा सकता है कि डूले सहा की मजार कहां इस्तित है किस जिले में इस्तित है तो द्यान से देखे और जिनमित्रू ने लाइक और सेर नहीं किया जल्दी से लाइक और सेर जरूर करते दोस्तूं ओप्सन ए है दोस्तों आपका पाली में ओप्सन बी है जोदपूर में ओप्सन सी है जेपूर में ओप्सन डी है उदेपूर में तो कहां इस्तित है दोस्तों यह आपके इस्तित है पाली में option A है जो सही रहेगा चलते हैं क्यूशन नमबर 15 की और 15 नमर का क्यूशन है दोस्तों प्राचिन समय की पानी की गड़ी किस मेल में लगी हुई है उमेद मेल में B option है बुंदी के राज मेल में C option है जे निवास मेल में option D है तलहटी मेल में तो प्राचिन समय की पानी की गड़ी किस मेल में लगी हुई है दोस्तों आपके बुंदी के राज मेल में लगी हुई है option B है जो सही रहेगा चलते हैं क्यूशन नमबर 16 की और 16 नमर का क्यूशन है दोस्तों चन्नी चेरी मेला फालगुन सुकल सप्तमी को कहां मनाया जाता है ओप्सन ए है देशनोग विकानेर में ओप्सन बी है लोहारगल जुनजुनों में ओप्सन सी है मेनाल भीलवाडा में और ओप्सन डी है अंजारी सिरोई में तो चन्नी चेरी मेला फालगुन सुकल सप्तमी को कहां मनाया जाता है देशनोग विकानेर में मनाया जाता है दोस्तु चलते हैं सत्रे नमर क्यूसन की ओर सत्रे नमर का क्यूसन है दोस्तु लाल्या काल्या का मेला आयोजित किया जाता है कहां किया जाता है ओप्सन ए है अजम काल्या का मेला आयोजित किया जाता है कहां दोस्तू अजमेर में आयोजित किया जाता है ओप्शन ए है जो आपका सही रहेगा चलते है अठारे नमर क्यूशन की ओर अठारे नमर का क्यूशन है दोस्तू गरूड मेला कहां और कब आयोजित होता है ओप्शन ए है आपका दोस् जालावाड कार्तिक महिने में, option B है डिग बरतपूर कार्तिक महा में, option C है बंसी पाडपूर बरतपूर कार्तिक महा में, option D है रूपवास बरतपूर आस्विन महा में, तो गरुड मेला कहा और कब आयोजित होता है दोस्तू, कहा आयोजित होता है बंसी पाडपूर option C सही रहेगा दोस्तू चलते हैं क्यूसन नंबर 19 की ओर 19 नंबर का क्यूसन है दोस्तू सोना जी खेतला जी मेला वे गुडवर्ड अस्वे समारों का आयोजन इस्तल जो पाली जिले में इस्तित है का नाम है क्या नाम है दोस्तू option A है मांडिया वास option B है परसूराम option C है सारंग वास option D है जूना खेडा तो क्या नाम है दोस्तू उसका उसका नाम है सारंग वास option C है जो आपका यहाँ पर क्या रहेगा सही रहेगा चलते हैं 20 नंबर क्यूसन की ओर 20 नंबर का क्यूसन है दोस्तू सास्तर गरंतू में गोरिया तिती किस तिती को आती है दोस्तू ओप्शन ए है आपका जैस्ट कर्शन सब्तमी को ओप्शन भी है स्रावण सुकल तर्तिया को ओप्शन सी है चेतर सुकल पंचम को ओप्शन डी है आसाड सुकल तरियोदसी को तो दोस्तों सास्तर गरंतों में गोरिया तिती किस्तिती को आती है तो किस्तिती को आती है दोस्तों यह आती है आपके स्रावण सुकल तर्तिया को option B है जो आपका यहां पर सही रहेगा चलते है 21 नमर क्यूशन की ओर 21 नमर का क्यूशन है दोस्तों राज्यस्तान में राइका है क्या है दोस्तु राइका प्रामप्रागत ओप्सन ए है आपका प्रामप्रागत गोडे करता पोशन करता ओप्सन भी है प्रामप्रागत ऊट पालन पोशन करता ओप्सन सी है नदीव तालाबू में पसल पेदा करने वाले और ओप्सन डी है एक जन जाती है नरते तो दोस्तू भूत important और अच्छा क्यूशन है तो राय का क्या है दोस्तू? उट पालन करता जाती है option B है जो आपका सही रहेगा चलते हैं क्यूशन नंबर 22 की और 22 नंबर का क्यूशन है दोस्तू? नदियों वे तालाबू में पसल पेदा करने वाली जाती है कौन सी है दोस्तू उपसन ए है आपका कल्बी उपसन बी है कीर उपसन सी है बारीदार उपसन डी है लोदा तो बात हो रही है नदियों वे तालाबू में पसल पेदा करने वाली जाती है तो कौन सी है दोस्तू, कीर जाती है, option B आपका सही रहेगा, चलते हैं 23 नमर क्यूसन की और, 23 नमर का क्यूसन है दोस्तू, हिंदू महिने का प्रारंबिक पकवड़ा है दोस्तू, कौन सा है, option A है बुद्धी, option B है सुद्धी, option C है माग, option D है इनमे से कोई नहीं दोस्तू, चलते हैं, तो दोस्तू, 23 नमर क्यूसन क्या है हमारा कि हिंदू महिने का प्रारंबिक पकवड़ा है, तो कौन सा है दोस्तू, हिंदू महिने का प्रारंबिक पकवड़ा, बुद्धी है, option A है जो आपका यहाँ पर सही रहेगा, चलते हैं 24 नमर क्यूसन की और, 24 नमर जिल हिल, option D है जिलकाद, तो कौन सा होता है इजरी सनकांती महीना दोस्तूं, जिल हिल, option C है जो आपका यहां पर सही रहेगा, चलते हैं क्यूसर नंबर पचीस की ओर, क्यूसर नंबर पचीस है दोस्तूं, जेंद्रम के किस त्युवार को भाद्र पद सुकला तरियो दसी से पूर्ण मासी तक मनाया जाता है, कौन सा त्युवार जेंद्रम का दोस्तूं, option A है अश्ठालिक का, option B है पडवाडोग, option C है सोले कारण, option D है रतन तरियो, तो कौन सा है दोस्तूं, option D सही रहेगा, रतन तरियो दोस्तूं, दोस्तूं, क्यूसर नंबर 26 के अंदर कुछ म 27 नंबर क्यूसर है दोस्तूं, 27 नंबर का क्यूसर है, आड़ी, पाली, हियाली, आदी सब्द परचलित है, किसमे है दोस्तूं, option A है विशेश छेतर के लिए है, option B है विशेश लोग कताओं के लिए है, option C है पहली के लिए है, और option D है करसी के लिए है, तो आड़ी, पाली हियाली आदी सब्द परचली थे किसके लिए है दोस्तु ये ये है पहली के लिए ओप्सन सी है जो आपका सही रहेगा चलते हैं अठाइश नमर क्यूसन की और 28 नमर का क्यूसन है सरेल और सुभोध टिका को कहा जाता है ओप्सन ए है टबा ओप्सन बी है बालाव बोध ओप्सन सी है परकास ओप्सन डी है मरश्या तो क्या कहा जाता है दोस्तु बालाव बोध कहा जाता है चलते हैं 29 नमर क्यूसन की और 29 नमर का क्यूसन है दोस्तु एल पी टेरी टोरी टेसी टोरी समंदित है ALP Tessatory है वो किस से समंदित है दोस्तूं Option A दिया है आपको Didn Sinan Sharesi Option B दिया है आपको राजस्तानी चित्रकला से Option C दिया है ग्रामिन ध़ंचागत विकास से और Option D दिया है राजस्तान के 17 तरतव रंDonus mówi Ciara Arama Su ही तेसे दोस्तों ओप्सन ए है जो आपका यहां पर सही रहेगा चलते हैं क्यूसन नंबर 30 की ओर 30 नंबर का क्यूसन है दोस्तों बिकानेर नरेश डूंगर सिंग ने डूंगर सिंग की महरनी जिसे संगीत कला से विशेश अनुराग था इनके द्वारा रचित सो रचनाओं की पांडू लिपी बिकानेर के गोविंद लाल गोस्वामी के पास थी तो नाम क्या था उस्रानी का ओप्सन ए चंद्रकला ओप्सन भी कमलावती ओप्सन सी नरूकिनी ओप्सन डी क्या नाम था दोस्तों तो उसका नाम था नरूकिनी ओप्सन सी है जो आपका सही रहेगा चलते हैं क्यूसन नंबर 31 की ओड़ एक तीस नंबर का क्यूसन है दोस्तों केवाई माता का मंदिर इस्तित है कहां इस्तित है ओप्सन ए है बिलाडा जोदपूर ओप्सन बी है किंस किन सरीया में जो आपका यहां पर क्या रहेगा सही रहेगा चलते हैं बतीष नमर क्युषण की ओर बतीष नमर क्युषण है दोस्तों जिक्डी एवं हुर्गो का आयोजन किस अउसर पर किया जाता है जिक्डी एं हुरंगो गा होली पर Option B है मर्त्यू पर Option C है पुत्र जनम पर Option D है वसंद पंचमी पर तो जिकडी वे उरंगो का आयोजन किसा उसर पर किया जाता है दोस्तूं होली पर किया जाता है Option A है जो आपका यहां पर सही रहेगा चलते हैं 33 नमर क्यों सन की ओर कोडा राड होली मनाई जाती है अजमेर में Option B है विकानेर में Option C है जेसलमेर में Option D है जोदपूर में तो कहां मनाई जाती है दोस्तूं कोडा राड होली कहां मनाई जाती है दोस्तूं यह मनाई जाती है आपके अजमेर में option A है जो आपका यहाँ पर सही रहेगा चलते हैं दोस्तो क्यूसन नमबर 34 की और 34 नमबर का क्यूसन है दोस्तो बारतिये लोग कला मंडल उदेपुर के संग्राले में परदर्शित बंदरवाल का निर्मान किसने करवाया option A है दुर्गादास ने option B है महराब खाने option C है भगवान लाल ने option D है जमुना लाल अगरवाल ने तो किसने करवाया था दोस्तो उदेपुर के संग्राले में परदर्शित बंदरवाल का निर्मान तो किसने करवाया था दोस्तो भगवान लाल ने करवाया था option C है जो सही रहेगा चलते हैं 35 नमर क्यूसन की ओर, विरद है एक, क्या है दोस्तु विरद, एक आबुसन है, एक वस्तर है, एक हस्तिलप है, एक रिवाज है, तो दोस्तु विरद एक रिवाज होता है, ओप संडी सही रहेगा, मुसलमानों के अंदर ये रिवाज होता है दोस्तु, तो दोस्तु ये थे हमारे कलास सहसकर्ती के इंपोर्टेंट 35 क्यूशन आप सभी को भहुत भहुत धन्यवाद जे हिंद जे बारत